आप देख रहे हैं Media Shravasti news. Shravasti जनपद के तहसील इकौना में तहसीलदार न्यायालय पर दाखिल खारिज संबंधित फाइलों में तकनीकी मामले को लेकर पत्रावली लंबित रखने के विरोध में अधिवक्ताओं ने तहसीलदार से वार्ता करने के बाद मामला गहराते देख आंदोलन करते हुए तहसीलदार के विरुद्ध मुर्दाबाद के नारे लगाते हुए सभी न्यायालयों का बहिष्कार कर दिया। तहसीलदार इकौना न्यायालय पर दाखिल खारिज प्रक्रिया लंबित चली आ रही थी। इसको लेकर पत्रावलियों में तकनीकी खामियों को बताकर तहसीलदार प्रेमनाथ राय ने दाखिल खारिज पर रोक लगा दिया था। इस मामले को लेकर अधिवक्ता संघ के अध्यक्ष सुरेंद्र कुमार मिश्रा, महामंत्री श्रीधर द्विवेदी व अन्य अधिवक्ताओं के साथ तहसीलदार के चैम्बर में वार्ता करने पर दाखिल खारिज पत्रावली का मामला नहीं सुलझा, जिससे अधिवक्ता काफी आक्रोशित होकर बरामदे में आकर तहसीलदार मुर्दाबाद के नारे लगाते हुए चैम्बर में ताला लगाकर बैठ गए और विद्युत लाइन भी काट दिया। घटना की सूचना मिलते ही प्रभारी निरीक्षक वकील पांडे भी मौके पर पहुंचे, जहां अधिवक्ताओं को समझा बुझाकर मामले को शांत कराया। प्रभारी निरीक्षक ने तहसीलदार प्रेमनाथ राय के साथ बैठकर समस्याओं की जानकारी ली, जिसके बाद बाहर निकलने पर अधिवक्ताओं के बीच बैठकर उच्चाधिकारियों से बातचीत करने की सलाह दी एवं चैम्बर से ताला खुलवाकर विद्युत लाइन बहाल करवाई। अधिवक्ता संघ अध्यक्ष सुरेंद्र मिश्रा की अध्यक्षता में संघ कार्यालय पर बैठक हुई। महामंत्री श्रीधर द्विवेदी ने अधिवक्ताओं की समस्याओं को लेकर दाखिल खारिज पत्रावली का निस्तारण न होने तक सभी अधिवक्ता सदस्यों की सहमति पर अनिश्चितकालीन के लिए एसडीएम, तहसीलदार व चकबंदी न्यायालयों का बुधवार से बहिष्कार कर दिया।